Morning students, today our topic is rulers and buildings, chapter number 5 from history class 7th। यहाँ पर बताया गया है कि सुपर स्ट्रक्चर को बनाने के लिए दो तरीकों का इस्तेमाल किया जाता था। एक को आर्कोरेट की मदद से, मतलब क्या करते थे कि ऐसे आर्कस को लेते थे, इसके ऊपर डोर्स और विंडोज़ को कैरी किया जाता था, तो इसको कहते हैं आर्कोरेट। अब दूसरा है लाइमस्टोन। लाइमस्टोन सीमेंट को यूज़ करते थे। अब लाइमस्टोन सीमेंट क्या होती है, ये बहुत ही हाई क्वालिटी की सीमेंट होती है। इसके अंदर स्टोन चिप्स को मिला देते थे ताकि जो मिक्सचर है वो बड़ा ही कंक्रीट हो जाता था। आगे पढ़ते हैं buildings, temples, mosques and tanks. देखिए टेम्पल मॉस्क्स को बिल्ड किया जाता था, बड़े ही ब्यूटीफुली कंस्ट्रक्ट कराया कर जाता था। एक तो रीज़न ये कि ये खुदा को याद करने की जगह होती थी, वर्शिप की जगह की जाती थी। साथ ही साथ इनको अपनी पावर और वेल्थ को भी शो करना पड़ता था और जितनी ज़्यादा पावर और वेल्थ को शो करते थे उनका एम्पायर उतना ही एक्सपेंड होता था। तो यहाँ पर पे इन्होंने एक एग्जांपल दी है राजे राजेश्वरा टेंपल की। यहाँ पर ये इंस्क्रिप्शन में मेंशन किया है कि जिस राजा ने टेंपल बनवाई उसका नाम था राजे राजदेवा। ये अपने गॉड की पूजा करते थे, वो था राजे राजेश्वरम। जो रूलर्स थे वो गॉड को के नाम से सिमिलर थे। रूलर्स कौन थे? राजे राजे राजदेव और गॉड थे राजे राजेश्वरम। गॉड का नाम इन्होंने इसलिए रखा गॉड का क्योंकि गॉड का नाम बहुत ही पाक माना जाता था और माना जाता है, इसलिए कि जो राजे राजेश देवा है वो अपने आप को भगवान की तरह अपीयर करना चाहते थे। ऐसे जब कोई रिचुअल्स परफॉर्म होती थी तो ये देखा जाता था कि एक गॉड दूसरे गॉड को ऑनर कर रहा है, यानी जो राजे राजदेवा अपनी अवाम के लिए गॉड थे और राजे राजेश देवा का गॉड राजे राजेश्वरम था। नेक्स्ट वीडियो में हम इसको कंटिन्यू करेंगे। Thank you for watching this.